आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार चेर्मैन निपेंद्र मिश्रू आयोध्या से इस वक्त की वड़ी खबर राम बंदिन निर्मार समीदी की होगी बैठक 29 दिसंबर को सरकीट हाउस में होगी बैठक मंदिन निर्मार कार की समीख्षा करेंगे चेर्मैन निपेंद्र मिश्रू आयोध्या से इस वक्त की बड़ी खबर राम मंदिन निर्मार समीधी की होगी बैठक 39 दिसंबर को सर्कीट हाउस में होगी बैठक मंदिन निर्मार कार की समीख्षा करेंगे चेर्मैन निपेंद्र मिश्र आयोध्या से इस वक्त की बड़ी खबर राममंदे निर्मार कार समीधी की होगी बैठक 29 दिसंबर को सर्कीट हाउस में होगी बैठक राममंदे निर्मार कार की समीख्षा करेंगे च्यर्मै अयोध्या से इस वक्त की बड़ी खबर राममंदे निर्मार समीधी की होगी बैठक इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए हमारे संबादात राघुवेन जुड़ चुके हैं जी अभी तक क्या कुछ अपडेट है आपके पास इस मामले को लेकर कि कब तक ये बैठक की शुरुवात हो सकती है जी बिल्कुल मुस्राम देखिये जिस तरीके अध्या में राम बंदिर निर्मार समित की एक आज आज से बैठक शुरुव हुई है उसको देखती हुए आज राम जन भूम जास के जितने निपिन मिश्रा हैं ये आई हुए हैं और उन्होंने अध्यारियों के साथ और कार सम किया इसमें होगी ये इस बैठक में और किन-किन मामलों पर चठ्चा हो सकती है यह लिए यह के लिए अचप में तुरच्छा वे वस्था को लेकर के और राम बंदिर को निरमार समित के कारियों को लेकर के इन सब चीज़ों के बारे में गहन बइभाट की जाएगी और बैठग में हो रही है और ये सारी बाते आब याज था दो दिन की जो बैठग चल दो दीएं इसमें अवर कल जो हास से निकल किरा आता है क्या चैया है और किन कि तब तक हो शकता है कि कई बैठोकों का दौर ये चले जिसकों ले करके और कार्शमित के जितने भी पदाधिकारी गड़ हैं वो सारे के सारे इस बैठग में सामिल हो सकते हैं धन्यवाद रागवेंद मिश्रा इस खबर पर हमारे साथ जुणने के लिए तो भी आपने सुना कि राम बंदि निर्मार समीती की बैठग आयोध्या में होगी जिस पर राम बंदि निर्मार को लेकर और निर्मार कारों की सुरक्षा को लेकर चर्चा की जाएगी अयोध्या में पेश हुआ माफिया अजय सिपाही अमबेटकर नगर पुलिस माफिया को लेकर पहुची देर्राग माफिया को रिमार मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया माफिया अजय सिपाही को जेल भेजा गया आरोपि को महिंदी बाला जी मंदर से गिरफतार किया गया था ब्लॉक प्रमुग भी रह चुका है अजय सिपाही आयोध्या में पेश हुआ माफिया अजय सिपाही अमबेटकर नगर पुलिस माफिया को लेकर पहुँची दिर रात माफिया को रिमान मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया माफिया अज़स सिपाही को जेल भेजा गया यूपी में 24 घंटे में कुरोना के 80 नए मामने सामने आए कौतमबुद में सबसे ज़ादा 23 नए मामने सामने आए 24 घंटे में गाजियाबाद में 12 और लखनाओ में 11 केस मिले लोगों की लापरवाही बढ़ा रही कोरोना संक्रवन का खत्रा लखनाओ में लगातार बढ़ रही कोरोना के मामने यूपी में 24 घंटे में कोरोना के 80 नए मामने सामने आए कौतमबुद नगर में सबसे ज़ादा 28 नए मामने सामने आए 24 घंटे में गाजियाबाद में 12 और लखनाओ में 11 संक्रमित सामने आए लखनाओ में लगातार बढ़ रही कोरोना के मामने फरुखाबाद दोरे बढ़ जाएंगे सीम योगी कई परियोजनाओं का करेंगे लोकारपण और शिलन्यास 130 करोड की परियोजनाओं का करेंगे लोकारपण 65 करोड की 75 परियोजनाओं का लोकारपण करेंगे सीम योगी कि सदर के क्रिशियन मैदान में होगी जनसभा फरुखाबाद दौरे पर जाएंगे सी एम योगी कई परियोजनाओ का करेंगे लोकार पर शिलन्यास एक सो तीस करोड की परियोजनाओ का लोकार पर करेंगे सी एम योगी परियोजनाओ का करेंगे लोकार पर साथी सदर के क्रिशियन मैदान में होगी जनसभा फरुखाबाद दौरे पर जाएंगे सी एम योगी कई परियोजनाओ का करेंगे लोकार पर शिलन्यास इस खबर पर तमाम जौनकारी के लिए हमारे समवाद दाता सुन्दरम जुर चुके हैं जी तो अभी तक क्या कुछ अपडेट है आपके पास कि CM योगी कब तक पहुचेंगे सुन्दरम जी बताईए कि सुरक्षा विवस्ता वहाँ पे कितनी सा जग है प्रदेश में जो मौसम का हाल है वो काफी मिजाज बदला हुआ लग रहा है इसको लेकर पुलिस प्रशासन कितना अलर्ट दिख रहा है कि क्या कुछ अगर बारिश होती है तो उसके मद्दे नजर क्या कुछ तैयारिया की गई है दन्यवाद सुंदरा में इस खबर पर हमारे साथ जानकारी सांजा करने के लिए तो आपको बता दे की सीम योगी जो है वो फरूखाबाद दोरे पर जा रहे है जहां वो कई परियोजनाओ का लोकार पन और शेला न्यास करेंगे और उनकी तैयारियों को लेकर पुलिस प्रशासन एलर्ट हो चुका है फिरोजाबाद दोरे पर जाएंगी प्रियंका गांधी महिलाओ से समवात करेंगी प्रियंका गांधी वाट्रा सिर्शा गंच के गिरधारी इंटर कॉलेज के मैदान में होगा कारिकरम कारिकरम को सफल बनाने में जुटे सभी कॉंग्रेसी ने ता आपको बता देगी फिरोजाबाद दौरे पर जाएंगी प्रियंका गांधी, महिलाओ से समवात करेंगी प्रियंका गांधी सिर्शा गंच के गिर्धारी इंटर कॉलेज की मैदान में होगा कारिक्रम और इस कारिक्रम को सफल बनाने में जुट गए हैं कॉंग्रिस नेता आपको बता देगी फिरोजाबाद दौरे पर जाएंगी प्रियंका गांधी, जहां वो महिलाओ से सीधा समवात करेंगी सिर्शा गंच के गिर्धारी इंटर कॉलेज के मैदान में कारिक्रम होगा और इस कारिक्रम को सफल बनाने में जुट गए हैं कॉंग्रिसी नेता आपको ब्रज़ की गई यूपी में मौसम विभाग ने अलर्ड जारी किया विभाग ने 30 दिसंबर को भी जताई बारिश की संभावना जताई हैं विभाग ने 18 जिलों में बारिश की संभावना जताई है बारिश की वज़े से तापमान में गिरावट दर्च की गई यूपी में मौसम विभाग ने अलर्ड जारी किया इस ख़बर पर हमारे साथ तमाम जानकारी के लिए गौरफ शिर्वासा जुड़ चुके है तो इस वक्त लगातार जो है प्रदेश में बारिश के साथ साथ ठंड भी बढ़ गई है आपके पास इसके लिए देगा शक अब को तारूँ जबी लवन अपा 3 दिनी पहले दिल्ली में बारिश हो रही थी और तब ही अंदेशा चाता जाता जाता है जो पहारी लाके हैं वहां बार इस होती यह पारा गिरता है तो उसका अस्तिर रूप से उस्ता भायार के घ्ट सब्सक्राइब कर दिया था कि जो बारिस दिल्ली में हुई है वो आने बार इस समय में बुद्दवार गुरुबार को रखनौ और जो तमाम आसपर की चेते हैं मेरट नुड़ा बिलीवीट और जो हाथर जहां बैराइच संतिक विन नगर है गुरगपूर है कानपूर और य प्रशासर ने क्या कुछ तैयारिया कर रखी है प्रशासर ने चुकि प्रशासर ने चुकि पानी गरता है तो जहां पर जो रहन बाख खुले में है जिनकी उपर कोई चछ नहीं है आलाग से बने हुए या किसी चल्टर के नहीं है प्रशासर ने की है और इसकी खास ही सभी जिलादी कारियों को पहले से आदेश दे दिया गया है तो यूपी में इस वक्त मौसम का मिजास पूरी तरह से बदल चुका है और बारिश की वज़े से तापमान में गिरावट दर्श की गई है लखनाओ दौरे पर आएंगे ग्रह मंत्रिया मिजशा भाजपा कार्याले में बैठक करेंगे भाजपा के जन्विश्वास यात्र की समीक्षा करेंगे शाह तीन जन्वरी को जन्विश्वास यात्र का समापन होगा लखनाओ में अवच्षेत्र की यात्र का समापन होगा भाचपा कारियाले में बैठक करेंगे अमिचा भाचपा कारियाले में बैठक करेंगे asures uh Oh भाजपा के जन विश्वास यात्र की समीख्शकरिय विश्वार्पर informed खोरी को जनविश्वास यात्रा का समापन होगा लक्षनव में अवर्च 앞에 शेत्र की यात्रा का समापन होगा है लक्षनव तो गौरफ जी अभी तक क्या कुछ अपडेट है इस मामले में आपके पास की लगातार 2022 की चुनाफ को लेकर भाश्पज है वो पूरी तरह तैयारियों में जुट गई है तो अमिच्छा का लगातार 22 हद तक मातुपूर्ण माना जा रहा है तरह से जब देखा गयाता है कि पस्तिम से नुक्सान हुआ से किसान आनों जलते एक जुरू से ब्यूस्था बनाए गई थी कि दोबादा सब्सक्ता माने के लिए लगातार पमिलन भी किये गए थे उसका माना जाता है कि BJP बहुत जल्दी कोई बिस्स का रिकम निकालेगी औ पर दिसम्बर ते चाहिए जो कि पूरे चार सुसीन ब्रणसवा चेतों से बुजर रही है ना पतानू अमेस्ता ते लगाता दो अरहे हो है परामंती ना मोदी लगाता उत्तों पर इसम्बर से लेके और चार बड़े कारेकों में उन्हें ने शिर्कत किये और जन्सवा को स करेंगे किस तरह से आने वाले समय में और उन्हें तयार हो सके कि बिज़े की दुवारा 2022 में सब्सक्राब है आज पके फरुखाबाद में 174 विकास परियोजनाओ की देंगे सोहार बीज़े पी जन्विश्वास यात्रा में शामिल होंगे सीम्योगी गोरखपुर नगर निकम के नव दिर्मित भवन का लोकारपन करेंगे सीम्योगी परुखाबाद अम्रोह और गोरखपुर का करेंगे दौर नई स्कूल के लोकारपनोश इलन्यास कारिकरम में होंगे शामिल फरुखाबाद में 174 विकास परियोजनाओ की देंगे सोहार बीज़े पी जन्विश्वास यात्रा में शामिल होंगे सीम्योगी फरुखाबाद दौरे बढ़ जाएंगे सीम्योगी कई परियोजनाओं का करेंगे लोकारपडव शिलन्यास 130 करोड की परियोजनाओं का करेंगे लोकारपड 65 करोड की 75 परियोजनाओं का शिलन्यास करेंगे सीम योगी सदर के क्रिशियन मैदान में होगी जनसभा प्रदेश में चिकित साधिकारियों के हुए तबादले डॉक्टर आलोग शिर्वास्तव बने बलरामपुर अस्पताल के निदेशक डॉक्टर अनुन प्रकाश शतुर्वेदी को बनाए गया सिविल अस्पताल का निदेशक प्रदेश में चिकित साधिकारियों के हुए तबादले डॉक्टर आलोग शिर्वास्तव बने बलरामपुर अस्पताल के निदेशक डॉक्टर अनुन प्रकाश शत्रुवेदी को बनाए गया सिविल अस्पताल का निदेशक और डॉक्टर डेनुश शिर्वास्तव बने निदेशक स्वास बान निदेशाल प्रदेश में चिकित साधिकारियों के हुए तबादले फतेपुर में स्वास भाग किला परवाही आई सामने अस्पताल में गाइब हुई बिजली बिजली कुल होने से मरीजों और डॉक्टरों को हो रही परिश्रानी मॉबाईल की टॉर्च से ।ॉक्टरों ने मरीजों की जाँच की सिटी स्कैन के इंतुजार में अस्पताल में बैठे दीखे मरीज फतेपुर में स्वास भाग कि अला परवाही आई सामने अस्पताल में गाइब हुई बिजली बिज्दी कुल होने से मरीजों और डॉक्टरों को हुई परिशानी मॉबाइल की टॉर्ज से डॉक्टरों ने मरीजों की जाँच की सिटी स्कैन के इंतुजार में बैठे दिखे मरीज फतेपुर में सुआसुभा किला पर वाही आई सामने अस्पिताल में गायब हुई बिजली कन्नों से इस वक्त की बड़ी खबर पियोज जैन के पैत्री का आवास पर छापे मारी का मामला छापे मारी के दौरान सोना लेकर गई डीजी जी आई की टीम डीजी जी आई की टीम को मिला 23 किलो सोना दो बैग लेकर जाते दिख्या अधिकारी कन्नों से इस वक्त की बड़ी खबर पियोज जैन के पैत्री का आवास पर छापे मारी का मामला छापे मारी के दौरान सोना लेकर गई डीजी जी आई की टीम डीजी जी आई की टीम को मिला 23 किलो सोना दो बैग लेकर जाते दिख्या अधिकारी कन्नों से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है पियोज जैन के पैत्री का आवास पर छापे मारी का मामला इस खबर पर हमारे साथ और जानकारी के लिए राम रिशी जुड चुके है तो जी राम रिशी जी लगा तार डीजी जी आई की टीम की छापे मारी जा रही है और अभी क्या कुछ इस मामले में अपडेट मिली है आपके पास किया और क्या कुछ पियोज जैन की पैत्री का आवास से बरामत हुआ है टीम जो है यहां से रवाना हो गई है और कल रात में रवाना हुई है तो कनौ से इस वक्त की बड़ी ख़बर बता रहे है जहां पियोज जैन के पैत्री का आवास पर छाबे मारी के मामले से जुड़ी बड़ी ख़बर सामने आ रही है लकीम पूर खीरी में ट्रेक्टर बना आग का गोला किसान के ट्रेक्टर में आग लगी खंबार खेड़ा चीनी मिल में गन्ना लेकर गया था किसान आग लगने से ट्रेक्टर जलकर राख हुआ शार्दान अगर पुलिस चौकी छेतर का ये पूरा मामला सामने आए है लकीम पूर खीरी में ट्रेक्टर बना आग का गोला किसान के ट्रेक्टर में लगी आग लखनाओं में तेंदुए का अतंक जारी घर की छट पर चड़ा तेंदुआ सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है वीडियो जाज में सामने आए वारल वीडियो की हकीकत वारल वीडियो जापुर का बताय जा रहा है लखनाओं में तेंदुए का अतंक जारी घर की छट पर चड़ा तेंदुआ सोशल मीडिया पर वारल हो रहा तेंदुए का वीडियो जाज में सामने आए वारल वीडियो की हकीकत वारल वीडियो जापुर का बताय जा रहा लखनाओं में तेंदुए का अतंक जारी फरीदाबाद में युवक की हत्या से फैली संसनी सीची टीवी में क्यांद हुआ हत्या कांड सीची टीवी से खौक्फनाख हत्या का हुआ खुलासा पूरा मामला पाखल गाउ का फरीदाबाद में युवक की हत्या से संसनी फैल गई जहां सीची टीवी में इस पूरे हत्या कांड क्याद हो गया जाँ वारल वीडियो में युवक को बेरहमी से मारते हुए ये वीडियो वारल हुआ है पूरा मामला पाखल गाउ का फरीदाबाद में युवा की हत्या से फैली संसनी CCTV में क्याद हुआ हत्या का अंड CCTV से खौफनाख हत्या का अंड का हुआ खुलासा पूरा मामला पाखल गाओं का इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए हमारे समवाद दाता मनोज जुड़ चुके है जी मनोज अभी तक इस मामले में क्या कुछ अपडेट है आपके पास की CCTV कैमरे की जो फुटेज है वो सामने आ गई अभी तक पुलिस ने कोई कारवाई की है या नहीं की है इस परकार की जो बारबात है वो सरयाम हो रही है ऐसा ही मामला पाली का पाखल का है जहां पर CCTV कैमरे में और जो तक्वीर जहराने कर दोने वाली है जो सामने कैड हो पाई है कि लगातार बात बार करता रहा और कोई भी बचाने नहीं पहुता और जिवद्ध गंडी रेश्टर घाल हो गया इसके बार ते उप्चार के लिए निजी अस्टिन ले जाए गया गया जहां पर उसे डॉक्तर में प्रोसिस कर गया तो पुलिस नहीं तक क्या कुछ इस पर कारवाई किये जहां पर खुद इस पर हमारे साथ जुनने के लिए तो फरुखाबाद में युवक की हत्या से संसनी फैल गई जिसका सिसी टीवी फोटेज जो है वो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है और पुलिस लगातार की वीडियो सामने आने के बाद आप आरोप्यों की किरफतारी की मांग कर रही है झाल